Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन। ध्यान दीजिएगा, the height of a right circular cylinder is ten point five centimetre. Means ये जो height है वो दे दिया है टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। कह रहा है कि इफ यदि थ्री टाइम्स तीन गुना कर दें किसका, the sum of the areas of its two circular faces, जो इसके टू सर्कुलर फेसेस हैं इन दोनों के एरियाज को सम करके, ठीक है, मतलब कि इनके एरियाज को जोड़ करके तीन गुना करके तीन गुना कर दें तो इज मतलब इक्वल है किसके, twice the area of the curved surface area. दोगुना कर देंगे जब हम curved surface area का तो उसके बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो जो यहाँ पर दूसरा कंडीशन दिया हुआ है उसी के हेल्प से हम निकाल लेंगे। फाइंड द Radius यहाँ पूछा है और height तो दे ही दिया है, मतलब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम सॉल्व कर लेंगे डायरेक्टली। यहाँ पर सॉल्यूशन Radius पूछा है तो हम Radius को मान लेंगे, let the radius, radius of the cylinder be r centimetre, ठीक है, ये मान लीजिए कि आर है। अब यहाँ पर जो दूसरा जो, जो यहाँ पर सेंटेंस में लिखा है ना, यहाँ से लेकर देखिए, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक जो लिखा है इसी से सारा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, इससे बन जाएगा इक्वेशन और सब हो जाएगा। तो देखिए क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, इफ थ्री टाइम्स यदि तीन गुना कर दें तो जैसे जैसे पढ़ेंगे वैसे वैसे हम लिखेंगे, यहाँ पर इक्वेशन बना लेंगे, ठीक है। कह रहा है कि इफ थ्री टाइम्स तीन गुना कर दें, मतलब यहाँ पर आप लिखना स्टार्ट करेंगे, यदि हम तीन गुना कर दें मतलब तीन से मल्टीप्लाई कर दें, किसमें, sum of the areas of its two circular faces, मतलब इसके जो टू सर्कुलर फेसेस हैं, मतलब ये वाला एक फेस है सर्कुलर फेस और एक सर्कुलर फेस है आपका ये वाला, इन दोनों के एरियाज का सम निकाल लें, means pi r square plus pi r square. ये एक्चुअली सर्कल है, सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, और पाई आर स्क्वायर यदि जोड़ दें इसका भी दोनों का होगा पाई आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर एक्चुअली। तो इसका तीन गुना कर दें तो ये जो होगा इक्वल होगा, यही बोल रहा है। देखिए if three times the sum of the areas of its two circular faces, तो हमने ये निकाल लिया टू सर्कुलर फेसेस का सम का तीन गुना कर दिया, इज माने इज मतलब कि इक्वल टू है ट्वाइस, ट्वाइस मतलब कि दो गुना the area of the curved surface area, means हम यहाँ पर curved surface area का दुगुना कर देंगे, two times curved surface area means two times two pi r h, यही तो होता है curved surface area. तो अब ये जो बना हुआ है इसी का यूज करेंगे यहाँ पर, और ये हो जाएगा, देखिए यहाँ पे pi r square plus pi r square कितना हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर, और टू थ्री जा six pi r square is equal to, यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर पाई आर एच. हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है Radius, ठीक है। तो हमें Radius निकालने के लिए हमें यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसमें भी आर है, इसमें भी आर है, यहाँ भी पाई है, यहाँ भी पाई है। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको हम ट्रांसपोज कर देंगे लेफ्ट साइड में, इस पूरे को हम लेफ्ट साइड में ले लेंगे, तो मिलेगा आपको six pi r square minus ये हो जाएगा four pi r h equal to zero, ठीक है। अब इन दोनों में से कॉमन ले लीजिए, क्या इन दोनों में से कॉमन ले लीजिए थ्री पाई, देखिए थ्री, सॉरी थ्री पाई नहीं होगा, टू पाई होगा कॉमन, यहाँ से होगा टू पाई, इसमें भी देखिए फोर में भी टू है, सिक्स में भी टू है, तो टू कॉमन ले लिया हमने, पाई कॉमन ले लिया, दोनों में पाई है, आर भी कॉमन है तो आर भी कॉमन ले लीजिए, ठीक है। और इन ब्रैकेट क्या बचेगा, यहाँ बचेगा थ्री, टू से डिवाइड करेंगे तो थ्री बचेगा यहाँ पे, और पाई कॉमन ले लिए हैं, आर यहाँ पर बच जाएगा माइनस, यहाँ पर देखिए टू कॉमन ले चुके हैं तो माइनस टू बचेगा, पाई आर तो कॉमन ले चुके हैं, इंटू एच बचेगा इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर अब ऐसा मिल जाएगा हमें। अब यहाँ पर देखिए टू पाई क्या है, टू पाई एक कांस्टेंट नंबर है, ठीक है, और इस नंबर को हम इधर ट्रांसपोज करके जीरो कर सकते हैं, तो वही हम करेंगे यहाँ पर। इट इम्प्लाइज यहाँ से मिल जाएगा आपको r multiplied by r into three r minus two h equal to zero. अब ये बताइए इसका और इसका मल्टीप्लिकेशन जीरो कब होगा, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन जीरो तब होगा जब या तो are equal to zero हो और three r minus two h बराबर जीरो हो। तो ये तो जीरो हो नहीं सकता, ये वाला कंडीशन फेल हो गया, ये कभी होगा ही नहीं, तो इस वाले को आप भूल ही जाओ, केवल इसको सॉल्व करना है आपको। तो इट इम्प्लाइज यहाँ पर बस लिखना पड़ेगा नॉट पॉसिबल, ठीक है, मतलब कि यहाँ तो Radius दिया हुआ है, कुछ height दिया हुआ है तो Radius भी होगा, तो यहाँ पर बस इसको सॉल्व करने में मिल जाएगा आपको एच, तो थ्री आर बराबर हो जाएगा, ये टू एच को आगे भेज दीजिए टू एच, अब यहाँ पे आर आप निकाल लेंगे टू एच अपान थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एच की वैल्यू रखना पड़ेगा, तो टू इंटू एच की वैल्यू कितना दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर एच दिया टेन पॉइंट फाइव, यहाँ लिख देंगे ten point five whole upon three. अब यहाँ पर कैसे लग रही है थ्री वन थ्री, और यहाँ पर कटिए थ्री थ्री जा नाइन, वन बचा, पॉइंट बढ़ेगा फिफ्टीन हो गया, थ्री फाइव या फिफ्टीन। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए सेवन आ जाएगा, सेवन सेंटीमीटर। तो आपका जो Radius आ गया वो आ गया सेवन सेंटीमीटर। देखिए यहाँ पर मैंने सॉल्व किया है इसको लेफ्ट हैंड लेकर के, ऐसे तो सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन एक और तरीका है, ये तो Radius आ गया ना, लेकिन यहाँ पर एक सिंपल तरीका है और वो ये है कि यहाँ से आप ऐसे सॉल्व करेंगे। यहाँ से मैं थोड़ा सा बात बदल रहा हूँ, ठीक है। इसको आप ऐसे ले सकते हैं कि six pi R square equal to four pi R H. तो इन दोनों की तरफ से राइट लेफ्ट साइड में और राइट साइड में आप चेक करिए कि क्या क्या फैक्टर्स हैं। देखिए सिक्स को फोर से हम कैसे कर सकते हैं, टू से, टू थ्री जा सिक्स ले सकते हैं, यहाँ पे टू टू जा फोर ले सकते हैं, पाई पाई कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे दो आर है तो एक आर कैंसिल हो जाएगा इस आर से, तो क्या बचा है, यहाँ बच गया थ्री और आर में से एक बचा थ्री आर बराबर, यहाँ बचा टू और ये एच, टू एच, फाइनली हमारा ये मिल गया। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा आर बराबर टू एच अपॉन थ्री और यहाँ वैल्यू रख देंगे अब, तो मैंने सॉल्व किया यहाँ पर जैसे वैसे कर लेंगे तो मिल जाएगा आपको सेवन, फाइनली लिख देते हैं सेवन सेंटीमीटर आपको मिल जाएगा। ओके, तो या तो ये तरीका सॉल्व करिए इसके आगे से ऐसे, ठीक है, ये एक तरीका है, या फिर ये वाला तरीका, ठीक है। तो जो मैं ये ये वाला किया तरीका ना, ये वाला तरीका एकदम सही है क्योंकि इसमें आपको आर इक्वल टू जीरो भी मिल रहा है, यहाँ पे आर इक्वल टू जीरो नहीं मिल रहा, तो आप ये वाला कंडीशन तो यहाँ बस लिखेंगे कि नॉट पॉसिबल, ठीक है, यहाँ पर लिखना पड़ेगा बस कि नॉट पॉसिबल, पॉसिबल ही नहीं है ये वाला कंडीशन। देखिए कभी कभी पॉसिबिलिटी बन भी जाती है, आपको दो Radius मिल सकता है, तो उस समय जो है पॉसिबिलिटी चेक करने के लिए ये वाला तरीका सॉल्व करने का सही है, ठीक है। तो ये करेक्ट वे है सॉल्व करने का, और ये जो है थोड़ा सा शॉर्टकट तरीके से आप यदि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो ये तरीका सही रहेगा। Okay, thank you so much for watching, bye.